नमस्कार, मैं हूं यश, आप देख रहे हैं Divya Bharat News. रुक करेंगे आज की खबर पर। राजस्थान के पाली के लोडिया तालाब की पाल पर सरकारी जमीन पर हुई अतिक्रमण को हटाने गए यूआईटी दल को विरोध का सामना करना पड़ा। कांग्रेस नेता पर रोहित के पूर्व उप प्रधान मुन्नालाल परिहार कार्रवाई करते समय जमीन पर लेट गए, उन्हें समझाकर हटाया गया तो वहीं उनका बेटा अनिल कुमार एडीएम सीलिंग जबर सिंह से उलझकर उनके साथ बदतमीजी करता नजर आया, जिसके चलते अनिल कुमार को गिरफ्तार कर लिया गया। अतिक्रमण में आ रहे कमरे को जेसीबी की सहायता से तोड़ दिया गया, जबकि कार्रवाई के दौरान काफी हंगामा भी हुआ। मौके पर भीड़ भी जमा हो गई। एडीएम सीलिंग जबर सिंह ने बताया कि लोडिया तालाब रोड पर यूआईटी की ओर से तालाब किनारे दीवार से और फुटपाथ का निर्माण कराया जा रहा है। यहां बजरंग बाग के पास रोहत के पूर्व उप प्रधान मुन्नालाल परिहार की जमीन है, जिस पर एक गेट और एक कमरा बनाया हुआ है। प्रशासन के द्वारा वहां दीवार बनाने के लिए बीच में आ रहा था और आरआई और तहसीलदार की रिपोर्ट में इसे सरकारी जमीन पर अतिक्रमण माना गया। ऐसे में प्रशासन ने अतिक्रमण हटाने के लिए नोटिस भी दिया था। वहां हाईकोर्ट गए, लेकिन वहां से उनकी अपील खारिज कर दी गई। इसके चलते तहसीलदार गुलाब सिंह, यूआईटी एक्शन विकास लोग जैन अश्विनी कुमार में पुलिस जाता अतिक्रमण हटाने गए तो मुन्नालाल परिहार उसके कुछ लोगों ने अतिक्रमण हटाने के दौरान बाधा पहुंचाने का प्रयास किया और विरोध करने लगे। विरोध की जानकारी मिलने पर एडीएम सीलिंग गब्बर सिंह मौके पर पहुंचे और नरह चौराहा और बस स्टैंड के आसपास के क्षेत्र में भी अतिक्रमण हटाया गया।